नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। इस वीडियो में pramey 6.3 का हल करेंगे। देखिए इसमें क्या कहता है, यदि दो त्रिभुजों में संगत कोण बराबर हो तो उनकी संगत भुजाएं एक ही अनुपात में होती है और इसलिए त्रिभुज समरूप होते हैं। देखिए मान लेते हैं ए बी सी और डी ई एफ ये दो त्रिभुज दिया हुआ है, ठीक है। कहता है यदि दो त्रिभुजों में संगत कोण बराबर है, ठीक है, इसमें दिया हुआ है। देखिए देखिए त्रिभुज ए बी सी तथा डी एफ में दिया है कोण ए कोण डी के बराबर है, कोण बी कोण ई के बराबर है तथा कोण सी कोण एफ के बराबर है, ये दिया हुआ है, ठीक है। कहता देखिए तो इनकी संगत भुजाएं एक ही अनुपात में होती है, यानी सिद्ध करना है कि इसकी संगत भुजा समान अनुपात में होती है और इसलिए त्रिभुज समरूप होता है। तो देखिए यहाँ लिखना है, सिद्ध करना है। देखिए ए बी बट्टा डी बराबर बी सी बट्टा ई एफ बराबर ए सी बट्टा डी एफ, ये तीनों संगत भुजाएं समान अनुपात में होगा, ये सिद्ध करना है और फिर बताना है कि ये दोनों त्रिभुज समरूप है। यानी अगर देखिए समान अनुपात अगर तीनों संगत भुजाएं समान अनुपात में सिद्ध कर देंगे तो ये अपने आप सिद्ध हो जाएगा कि दोनों त्रिभुज समरूप है, ठीक है। तो देखिए इसमें कुछ रचना करेंगे। देखिए इसमें रचना कर लेते हैं, यहाँ एक बिंदु P ले लेते हैं और यहाँ एक बिंदु ले लेते हैं Q, ठीक है, और इसको मिला देंगे। अब देखिए रचना इस प्रकार करेंगे। देखिए रचना में लिखेंगे बिंदु P और Q इस प्रकार लिया कि ए बी बराबर D F D P, sorry देखिए ए बी जितना है उतने डी पी ले लिए, ठीक है, तथा ए सी बराबर डी क्यू, यानी ए सी जितना इसकी लंबाई इस भुजा की उतने बराबर ले लिए डी क्यू और पी क्यू को मिला लिए, ठीक है। तो रचना में इस प्रकार लिखना है, ठीक है। बिंदु P और Q इस प्रकार लिया कि ए बी बराबर डी पी तथा ए सी बराबर D Q, A C D Q के बराबर हो और साथ ही पी क्यू को मिलाया, ठीक है, पी क्यू को मिला दिए, ये रचना कर लिए। अब देखिए अब इसका प्रमाण दिखाते हैं। देखिए प्रमाण त्रिभुज ए बी सी, देखिए त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज डी पी क्यू, देखिए ए बी सी और डी पी क्यू इस दोनों त्रिभुज, ये दोनों त्रिभुज को सर्वांगसम करेंगे पहले। देखिए क्या ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होगा, तो देखिए देखिए ए बी बराबर ए बी बराबर डी पी, ये कहाँ से रचना से अभी रचना किए, ए बी के बराबर डी पी लिए, ठीक है, रचना से। और देखिए कोण ए बराबर कोण डी, ये दिया हुआ प्रश्न में देखिए कोण ए डी संगत कोण बराबर है, ये दिया है, ठीक है। और देखिए ए सी बराबर ए सी बराबर डी क्यू, ये भी रचना से।
ठीक है। तो देखिए दोनों त्रिभुज क्या हुआ, सर्वांगसम हो जाएगा किस नियम से, तो देखिए भुजा कोण भुजा, ठीक है, अतः त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम होगा त्रिभुज डी पी क्यू के, किस नियम से, तो यहाँ लिख देंगे एस ए एस नियम से, ठीक है। देखिए जब ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गया, सर्वांगसम के मतलब अगर आप नहीं जानते हैं तो पहले लिस्ट में जाके उस वीडियो को देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे। यानी इस, इस देखिए इस त्रिभुज को उठा के इसके ऊपर में रखेंगे तो पूरा पूरा ढक लेगा, ठीक है, यानी एक दूसरे को पूरा पूरा ढकना चाहिए। तो ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गया। तो यहाँ से हम देखिए क्या निकाल सकते हैं, इसलिए हम बोल सकते हैं कि कोण बी कोण पी के बराबर होगा। क्यों बोल सकते हैं, तो यहाँ कारण देना होगा, तो इसका कारण देंगे C P C T, corresponding parts of congruent triangle, सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग, संगत भाग बराबर होता है, इसलिए हम यहाँ कोण बी कोण पी के बराबर, उसी प्रकार कोण सी कोण क्यू के बराबर होगा, लेकिन हमको अभी कोण सी और क्यू के जरूरत नहीं है, इसलिए कोण बी और कोण पी को ले लिए, इसको बोल देते हैं समीकरण एक, ठीक है। लेकिन देखिए, लेकिन दिया है, लेकिन क्या दिया हुआ है कि कोण बी, देखिए कोण बी बराबर कोण ई दिया हुआ है, कोण बी बराबर कोण ई, इसको बोल देते हैं समीकरण दो, ठीक है। ये दिया हुआ है, देखिए यहाँ सिद्ध क्या किए, कोण बी कोण पी के बराबर हो गया, सिद्ध किए, लेकिन ये प्रश्न में दिया हुआ कोण बी कोण ई के बराबर। तो यहाँ से देखिए समीकरण एक और दो से, समीकरण एक तथा दो से, देखिए एक और दो से यहाँ देखते हैं कोण बी पी के बराबर कोण बी ई के बराबर, इसका मतलब पी और ई भी बराबर होगा, ठीक है। दोनों के देखिए बाएं साइड बराबर है तो दाएं साइड भी बराबर, तो समीकरण एक और दो से कोण पी बराबर कोण ई, कोण पी और ई बराबर हो गया। तो देखिए हम लोग नाइन क्लास में सीख चुके हैं, कोई भी दो रेखा है इस प्रकार तिर्यक रेखा है तो ये कोण और ये कोण क्या होता है, संगत कोण होता है। तो अगर ये दोनों कोण बराबर होगा तो ये दोनों रेखाएं समांतर होगा, ठीक है, और ये दोनों रेखाएं समांतर है तो ये दो कोण बराबर होगा, इसका विपरीत। तो यहाँ देखिए ये दोनों कोण बराबर हो रहा है, इसका मतलब ये दोनों रेखाएं समांतर होगा, ठीक है। तो देखिए इसका मतलब देखिए कोण बी, देखिए कोण ई और कोण पी बराबर हो गया, देखिए कोण पी बराबर कोण ई, तो देखिए पी और ई बराबर, ये संगत कोण बराबर है, इसका मतलब पी क्यू और ई एफ समांतर है, ठीक है। तो यहाँ से लिख सकते हैं अर्थात इम्प्लाइज, अर्थात लिखें या इस प्रकार इम्प्लाइज का निशान लगा सकते हैं, ठीक है। यानी देखिए पी क्यू बराबर, यानी पी क्यू समांतर ई एफ, ठीक है, पी क्यू समांतर ई एफ, यहाँ भी कारण दे सकते हैं। देखिए देखिए पी क्यू समांतर ई एफ, देखिए ये दो कोण बराबर है तो ये दोनों रेखाएं समांतर समांतर होगा, तो यहाँ कारण में दे दिए चूंकि संगत कोण बराबर है इसलिए पी और ई क्या संगत कोण है, संगत कोण बराबर है इसलिए रेखाएं समांतर होगा, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए ये दोनों रेखाएं समांतर हो गया तो हम लोग यहाँ थेल्स प्रमेय लगाएंगे। देखिए तो यहाँ से क्या लिखेंगे, देखिए इसके नीचे लिखना है, जैसे यहाँ लिखें इसके नीचे लिखना, ठीक है। अभी दूसरा पेज ले लें लेकिन इसके आपको नीचे लिखना है। तो यहाँ से देखिए अगर ये दो रेखाएं समांतर हो गई तो क्या लिखेंगे, इसलिए लिखेंगे क्या, देखिए डीपी, देखिए डीपी, डीपी बट्टा पी, या आप लिख सकते हैं डीपी बट्टा डी, ऐसा लिख सकते हैं। देखिए इसका कारण बताएंगे अभी, डी क्यू बट्टा डी एफ ऐसा क्यों लिख सकते हैं। देखिए, देखिए आप कहेंगे थेल्स प्रमेय में तो हम लोग क्या सीखे थे कि देखिए डीपी बट्टा पी, डीपी बट्टा पी बराबर डी क्यू बट्टा क्यू एफ। लेकिन देखिए उदाहरण एक में हम लोग क्या सिद्ध किए थे, इससे, इसी से हम लोग ये चीज़ प्राप्त किए थे, यानी इसको पलट के एक जोड़े थे, फिर जो रिजल्ट आया था उसको पलट दिए थे, ये प्राप्त हुआ था, ठीक है। तो आप इतना या इतना लिख सकते हैं, दोनों का कारण सेम देना है थेल्स प्रमेय, ठीक है। इस चीज़ को आपको याद रखना है। तो देखिए आपको यहाँ लिखें, यहाँ देखिए डी पी बट्टा डी और डी क्यू बट्टा डी एफ, तो यहाँ भी कारण दे देंगे थेल्स प्रमेय या pramey 6.1 बोल सकते हैं, थेल्स प्रमेय से, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ देखिए, देखिए रचना क्या की है, देखिए ए बी बराबर डी पी, तो यहाँ देखिए, देखिए यहाँ या लिखें इस प्रकार या इम्प्लाइज का निशान लें, इतना अर्थात हम इतना लिख सकते हैं, यानी डी पी के जगह ए बी लिख देंगे, ठीक है, और यहाँ लिख देंगे डी, और यहाँ डी क्यू। देखिए यहाँ रचना क्या की है, रचना को देखिए, देखिए ए बी बराबर डी पी है, ठीक है, और ए सी बराबर डी क्यू है। तो देखिए डी क्यू के बदले लिख देंगे ए सी और यहाँ लिख देंगे डी एफ, ठीक है। यहाँ कारण चाहे तो दे सकते हैं कि देखिए चूंकि देखिए डी पी और देखिए यहाँ रचना क्या किए थे, यानी ए बी, ए बी बराबर डी पी तथा ए सी बराबर डी क्यू, ये कारण दे सकते हैं, इसलिए डी पी के जगह ए बी लिख दिए, ठीक है। और ये डी क्यू देखिए ए सी और डी क्यू बराबर, तो D Q, D Q, D Q के जगह ए सी लिख दिए, ठीक है। अब देखिए इसको बोल देते हैं समीकरण तीन, ठीक है। अब देखिए तो देखिए यहाँ सिद्ध क्या करना है, देखिए तीनों संगत भुजाएं समानुपात यानी बराबर होना चाहिए, लेकिन यह दो संगत भुजा ए बी बरा ए बी बट्टा डी, देखिए ए ए बी बट्टा डी बराबर ए सी बट्टा डी एफ, यानी दो संगत भुजाएं समान अनुपात में, और तीसरी हमें सिद्ध करना है। तो देखिए इसको सिद्ध करके दिखाने की आवश्यकता नहीं, आप लिख सकते हैं इसी प्रकार जिस तरह इसको किए। आप यहाँ से देखिए अगर इस प्रकार यानी इसके समांतर यहाँ इस प्रकार पी क्यू यहाँ ले लेंगे, यहाँ पी ले लेंगे और यहाँ क्यू ले लेंगे, इधर से एक रेखा अगर खींच देंगे इधर से, ठीक है, देखिए इधर से एक रेखा अगर खींचेंगे तो यहाँ से सिद्ध हो जाएगा, ठीक है, जिस तरह इसको सिद्ध किया उसी प्रकार ये सिद्ध हो जाएगा, यानी बी ए बट्टा ई डी और बी सी बट्टा ई एफ, इसको बी ए कहें ए डी कहें एक ही बात, ई डी कहें या डी कहें एक ही बात, इस प्रकार यानी ये भुजा इसके संगत और ये भुजा इसके समान संगत यानी समानुपात, यानी जो ये सिद्ध किए इसी प्रकार अगर इस प्रकार ले लेंगे इधर से तो ये इसके संग, देखिए ये दोनों भुजा समानुपात हो जाएगा, ये संगत भुजा और ये संगत भुजाएं समानुपात हो जाएगा। इसको यहाँ से कर सकते हैं, तो उतना करके नहीं दिखाना है, ठीक है, आपको डायरेक्ट लिख देना है इसी प्रकार जिस तरह इसको किए, यहाँ लिखना है इसी प्रकार, ठीक है, इसी प्रकार ए बी बट्टा डी बराबर बी सी बट्टा ई एफ, ठीक है, जिस प्रकार इसको सिद्ध किए इसी प्रकार हम इसको भी सिद्ध कर सकते हैं, यानी यहाँ इस प्रकार इसके खींचेंगे, यानी देखिए पी क्यू यहाँ खींच लेंगे, इसके बराबर ई पी ले लेंगे बी ए के बराबर, और बी सी ले लेंगे इसके बराबर, यानी पी क्यू यानी ई क्यू के बराबर, ठीक है। तो इस प्रकार हम इसको यहाँ से ये चीज़ ला सकते हैं, लेकिन ला के दिखाने की आवश्यकता नहीं, आप लिख सकते हैं इसी प्रकार। इसको बोल दें समीकरण चार, ठीक है। अब देखिए समीकरण तीन तथा चार से, चार से क्या देख रहे हैं कि ए बी बट्टा डी, देखिए A B sorry A B बट्टा डी किसके बराबर है, ए सी बट्टा डी एफ, और ए बी बट्टा डी बी सी के बराबर है, यानी बी सी बट्टा ई एफ बराबर ए सी बट्टा डी एफ। तो इस प्रकार देखिए तीनों संगत भुजाएं समान अनुपात, यानी तीनों संगत भुजाएं बराबर हो गया, यानी समान अनुपात में है, ठीक है। तो यहाँ से बराबर हो गया, तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि दोनों त्रिभुज समरूप होगा, ठीक है। अर्थात त्रिभुज ए बी सी समरूप होगा त्रिभुज डी ई एफ के होगा, यही सिद्ध करना था, हेंस प्रूफ्ड। जैसे ही देखिए दोनों त्रिभुज के संगत भुजाएं समान अनुपात में आ गया, देखिए यहाँ समान अनुपात में सिद्ध कर दिए, ठीक है, तीनों का अनुपात बराबर है, समान है, तो यहाँ से हम कह सकते हैं दोनों त्रिभुज समरूप होगा, क्योंकि इंट्रोडक्शन वाला वीडियो में बता चुके हैं, अगर उसको नहीं देखें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, देख लीजिएगा। क्या देखिए क्या बोले थे कि इसको अगर जूम करेंगे, इसको जूम करेंगे यानी इसको खींच के बड़ा करेंगे, खींच के बड़ा करेंगे तो इसके ऊपर में रखेंगे तो इसके ये सर्वांगसम कर देंगे, अगर सर्वांगसम होगा तो दोनों त्रिभुज समरूप होगा। ये इंट्रोडक्शन वाला वीडियो में स्पष्ट किए। तो जब तीनों संगत भुजाएं समान अनुपात में है तो इसका मतलब खींचेंगे तो खींच के यानी जूम करके हम इसको सर्वांगसम कर सकते हैं। ठीक है, ठीक है, वीडियो अंत करते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।